कोरोना संकट काल में इंसान को कई मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। खासकर इस आपदा की घड़ी में बच्चों का ख्याल रखना सबसे चुनौतीपूर्ण बना हुआ है। ऐसे में अगर कहीं यात्रा पर जाना पड़े तो माता-पिता को अपने नन्हे मुन्नों के स्वास्थ्य को लेकर काफी चिंता सता रही है। इन हालातों में माता-पिता न केवल खुद को कोरोना संक्रमण की चपेट में आने से बचाने के लिए हर एहतियात बरत रहे हैं, बल्कि अपने नन्हे मुन्नों के लिए भी हर सावधानी ले रहे हैं। अगर आप भी कोरोना आपदा काल में अपने बच्चों के साथ यात्रा करने की योजना बना रहे हैं तो आपको संक्रमण के जोखिम को कम करने के लिए इन कुछ बातों का ख्याल जरूर रखना चाहिए। आपका नन्हा मुन्ना यकीनन नहीं जानता है कि कोरोना महामारी क्या है, लेकिन आप मौजूदा हालातों के बारे में उसे सही प्रकार से समझा सकते हैं। अपने बच्चों को बताएं कि उन्हें कैसे खुद को बीमार पड़ने से बचाना है। उन्हें बताएं कि मास्क पहनना कितना जरूरी है। उन्हें समझाएं कि कोरोना से बचना है तो स्वच्छता बनाए रखना कितना जरूरी है। आप अपने बच्चों को आसान शब्दों का इस्तेमाल कर स्थिति को समझाने की कोशिश करें। यदि आपका बच्चा एक मिनी बैग कैरी कर सकता है तो उसके बैग में सैनिटाइजर, फेस मास्क और टिश्यू जैसी चीजें जरूर रखें। अपने बच्चों को इन चीजों के महत्व के बारे में समझाएं, साथ ही उन्हें इनके इस्तेमाल करने के सही तरीके के बारे में भी बताएं। ऐसा करने से वे खुद अपनी जिम्मेदारी समझेंगे और यात्रा करने के दौरान स्वयं सावधानी बरतने की कोशिश भी करेंगे। वर्तमान स्थिति के मद्देनजर सबसे अच्छा है कि बाहर का कुछ भी खाने से बचें। यात्रा करने के दौरान घर का बना खाना ही अपने साथ लेकर चलें। हालांकि कैफे और रेस्टोरेंट स्वच्छ भोजन देने का भरोसा जरूर दे रहे हैं, लेकिन फिर भी आप अपनी सेहत से समझौता नहीं करें। अच्छा यही है कि बाहर का कुछ भी न खाएं। इसके अलावा वयस्कों की तुलना में बच्चों की प्रतिरक्षा प्रणाली कमजोर होती है, इस कारण अतिरिक्त सावधानी बरतना जरूरी है। बच्चों के साथ यात्रा करने के दौरान आपको अपनी यात्रा योजना को लेकर दोगुना सुनिश्चित होना अत्यंत आवश्यक है। यात्रा के दौरान सभी जरूरी वस्तुओं की एक सूची बनाएं। जिस जगह पर आप जा रहे हैं वहां की स्थिति को लेकर रिसर्च वर्क करें और पहले से ही सभी बुकिंग कर लें, क्योंकि अगर आप पहले से ही स्थिति से अच्छी तरह वाकिफ होंगे तो संक्रमण का खतरा भी कम होगा। अगर आप बस से या प्लेन से या फिर ट्रेन से यात्रा कर रहे हैं तो अपने बच्चों को खिड़की के पास ही बैठाएं। ऐसा करने से वे अन्य लोगों से पर्याप्त दूरी पर रहेंगे और सुरक्षित भी होंगे। वैसे अगर ज्यादा जरूरी न हो तो इस कोरोना संकट काल में अपने बच्चों के साथ यात्रा करने से परहेज ही करें, लेकिन अगर यात्रा करनी ही है तो अपने नन्हे मुन्नों की सुरक्षा की खातिर इन उपायों का पालन अवश्य करें।